ओम शांति। तीस नवंबर। आज बाबा हम सभी में सेवा करने का फोर्स भर रहे हैं। उन दिनों प्रदर्शनियां बहुत करते थे तो बाबा सभी को मोटिवेट करते थे, कैसे कैसे सेवा करो, क्या संदेश दो, तुम्हें ठंडे नहीं होना है, उमंग बढ़ाते रहते थे। तो बाबा कह रहे हैं, मनसा वाचा कर्मणा, तन मन धन से ऐसी बाबा की सेवा करो जो 21 जन्मों के लिए तुम्हें उसका श्रेष्ठ फल प्राप्त हो जाए। देखिए, भगवान आता है नई दुनिया रचने के लिए। आज बाबा ये कह रहे हैं, ये दुनिया नई से पुरानी कैसे बनी, सतयुग से कलयुग कैसे बना, ये तुम अब जानते हो। इस दुनिया में गिरावट कैसे आती है और फिर मैं आकर कैसे इसको नया बनाता हूँ, तो तुम मेरे मददगार बनो। भगवान को भी अपने बच्चों की मदद की जरूरत पड़ती है, वो अकेला नहीं करता है। तो कहते हैं अपना तन मन धन लगाओ, मन से वचन से कर्म से सेवा करो, तुम्हारा बहुत बड़ा भाग्य बन जाएगा। लेकिन सेवा करने में आपस में जरा भी मन मुटाव टकराव नहीं होना चाहिए। तुम्हारा बहुत प्रेम भाव होना चाहिए आपस में। यदि सेवाओं में टकराव होता है तो सफलता में भी देरी लगती है, बहुत कम सफलता होती है। तो तुम्हें बहुत प्यार से आपस में राय करनी चाहिए। धन का भी सहयोग करना होता है, भिन्न भिन्न कार्य होते हैं सेवाओं में, सबको ड्यूटी देना, प्यार से कराना, अहम भाव नहीं हो, नहीं तो अहम से टकराव होता है। ऐसी एक कमेटी बना देनी चाहिए, एक दो की राय लेकर फिर सेवा करो। कई बच्चे लिखते हैं बाबा को, बाबा हम अपनी टीचर की राय से ये सेंटर खोल रहे हैं। बाबा बहुत खुश होते हैं। बाबा ने एक सिंधी का उदाहरण दिया। सिंधी में एक कहावत है, ब ते बारह, यानी दो बारह के समान हो जाते हैं। अकेला व्यक्ति उसकी एक राय होगी, लेकिन जब दो हो जाएंगे तो राय और अच्छी हो जाएंगी, दस हो जाएंगे राय और अच्छी निकल जाएगी। तो सबकी राय लेकर फिर सेवा का कार्य प्रारंभ करो। कई बच्चे बाबा को कहते हैं, बाबा आप हमें मदद करो, हम सेंटर खोलते हैं। बाबा कहते हैं मैं तो मदद करता ही हूँ, हिम्मते बच्चे मददे बाप, लेकिन तुम्हें आपस में मिलकर थोड़ा थोड़ा भी धन लगाकर सेवा शुरू करनी है, फिर बाबा तो बहुत मदद करेगा ही। तो आज बाबा इस सेवा वृद्धि के लिए बहुत अच्छी उमंग उत्साह भर रहे हैं। तुम्हें सबको बताना है।
कि देखो वानप्रस्थ अवस्था में ही लोग भगवान से मिलने के लिए कोशिश करते हैं। मैं भी ब्रह्मा के बूढ़े तन में जब ये वानप्रस्थी हो गया तब इसके तन में आया हूँ। मैं बैल पे तो नहीं आऊँगा, दिखा दिया शंकर बैल पर आया, बैल से तो तुम्हें ज्ञान नहीं दिया जाएगा। मैं इसके, ये भागीरथ है, इसके तन में बैठकर तुम्हें ज्ञान देता हूँ। तो तुम्हें ये सब कुछ सिखाना है कि इस समय भगवान आकर सच्चा राजयोग सिखा रहे हैं, तुम्हें सबको संदेश देना है। संन्यासी लोग तो हठ योग सिखाते हैं, उनके बहुत सारे आश्रम भी हैं। अब हठ योग से तो दुनिया बनेगी नहीं, नई दुनिया नहीं बनेगी। हठ योग से तो आत्मा पावन होगी नहीं। अगर हठ योग से पावन हो जाती तो तुम मुझे पतित पावन क्यों कहते हो? तो मैं आकर तुम्हें पावन बनाता हूँ और ये दुनिया बदल जाती है, सारी दुनिया पावन हो जाती है। तुम सबको संदेश दो। शिव बाबा कहते हैं, भगवान कहते हैं, बुद्धि मेरे से लगाओ तो तुम्हारे पाप कट जाएंगे, तुम पावन बन जाओगे। अगर तुम्हें मुक्ति चाहती है तो मुक्ति में चले जाओगे। ये संदेश सारे संसार को तुम्हें देना है। लोग तो उल्टे सुलटे प्रश्न करेंगे, भगवान ने ये खेल आवागमन का बनाया ही क्यों, हमें क्यों फंसा दिया इस खेल में? बाबा कहते हैं बच्चे ये तो बना बनाया ड्रामा है, मैंने इसको नहीं बनाया है, ये सदा ही चलता आया है सतयुग से चक्र घूम के कलयुग के अंत में, तो मुझे कलयुग के अंत में ही आना पड़ेगा। तुम सभी को मेरे आने का समय भी बताओ कि भगवान कब इस धरा पर आएगा, और इस समय आया हुआ है। जरूर तब आएगा जब सब आत्माएं पतित बन जाएं, जब यहाँ अधर्म हो जाए, जब कलयुग का अंत हो जाए। सतयुगी दुनिया बनाने के लिए, अधर्मियों का विनाश कराने के लिए ही आएगा। तो सबको बताओ ये वही समय चल रहा है भगवान के आने का। फिर बाबा एक शिक्षा भी दे रहे हैं, माया से तुम्हारी युद्ध है। उन्होंने तो दिखा दिया श्री कृष्ण ने रथ पर बैठकर अर्जुन को ज्ञान दिया, लड़ाई का मैदान था। बाबा कहते लड़ाई की कोई इसमें बात नहीं, तुम्हारी माया से युद्ध है, तुम्हें माया पर जीत प्राप्त करनी है। माया बहुत पावरफुल है। बच्चे कहते हैं बाबा संकल्प बहुत चलते हैं, माया के तूफान आते हैं। बाबा कहते हैं ये तो आएंगे क्योंकि तुम बहुत पतित हो गए हो, तुम्हें पावन बनना है। लेकिन बस ये ध्यान रखना कि कर्मेंद्रियों से कोई भी कर्म ना हो। अगर तुमने विकर्म कर लिया तो तुम गिरावट में आ जाओगे, फिर चढ़ना बहुत मुश्किल होगा। तो जब ऐसा देखो कर्मेंद्रियां धोखा देने को तैयार हैं तो सावधान करो अपने को, उस स्थान से हटो।
ज्ञान का चिंतन करो, बाबा जो हमें कहता है उसको याद करो तो वो कर्मेंद्रियों की चंचलता समाप्त हो जाएगी। बाबा कह रहे हैं तुमने अब मेरे से प्यार किया है, मेरे से प्रीत जोड़ी है। प्रीत जोड़ने के साथ तुम्हें याद का अभ्यास भी बहुत अच्छा करना है, तब तुम्हारे सारे पाप कट जाएंगे। ऐसे नहीं जिन्होंने प्रीत जोड़ी है वो सभी बहुत याद करते हैं। तुम्हें संपूर्ण रूप से योग युक्त होना है तो तुम्हारे विकर्म भी नष्ट होंगे, तुम पावन भी बन जाओगे और तब तुम मुक्ति धाम में जा सकोगे। बिना पावन बने कोई मुक्ति धाम में नहीं जा सकता। वरदान आज से हम यूज करेंगे, आप करते होंगे। अमृत वेले के महत्व को जानकर बाबा से सर्व खजाने और वरदान प्राप्त करने वाले तकदीरवान भव। अमृत वेले बाबा भोलानाथ बनकर बैठता है, बस उसके पास पहुंच जाओ, जो चाहे वरदान ले लो, जितने चाहे खजाने ले लो, बस कहो बाबा मैं जो हूँ, जैसा हूँ, जैसी हूँ, आपका हूँ। उसके पास पहुंच जाओ, बाबा आपको सब कुछ प्रदान करेगा। केवल बुद्धि की लाइन क्लियर होनी चाहिए। तो सवेरे का समय बहुत सुंदर है, इसे मिस नहीं करना है। शिव बाबा भोलानाथ बनकर रहता है, जो चाहे उससे ले सकते हैं। स्लोगन है, सेवाओं में स्वार्थ मिक्स न हो। सबसे बड़ी माया है स्वार्थ, मैंपन। नहीं तो सफलता में देरी हो जाएगी, सफलता कठिन हो जाएगी। इसलिए निस्वार्थ निष्काम सेवाधारी बनो। तो आज हम बाबा से अपनी प्रीत जोड़कर रखेंगे। हम प्रीत बुद्धि हैं, प्यार से उससे रूरिहान भी करेंगे और बाबा को अपने पास बुलाएंगे और उसका हाथ अपने सिर पर फील करेंगे दिन में आठ बार अवश्य। ओम शांति।
To watch Peace of Mind channel videos on YouTube, subscribe us on youtube.com slash TV Peace of Mind. Just a click for a peaceful life.